नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। और सबसे पहले आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं कि अब आपका सत्य सनातन का परिवार सत्रह लाख का हो चुका है। पिछले काफ़ी समय से यह वृद्धि रुक गई थी क्योंकि बहुत सारे इनएक्टिव पड़े हुए अकाउंट्स को यूट्यूब ने डिलीट किया था, लेकिन यह सफ़र अभी काफ़ी लंबा है। आज हम बात करने वाले हैं हिंदू समाज की कायरता, नपुंसकता और उनके दिमाग की मृत कोशिकाओं के विषय में कि जिन्होंने उनको एक चलती फिरती लाश बना दिया है। दिल्ली और उत्तर प्रदेश के अंदर दो ऐसी हत्याएं, हिंदू लड़कियों की हत्याएं कि जिसके बावजूद आंखों के सामने सब कुछ घटित हो रहा है, उसके बावजूद भी माँ बाप और आम जनमानस की आंखों में जरा भी खून नहीं उतरा। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना ये है कि जो आप हमारी दस महत्वपूर्ण विषयों पर बनने वाली सच्ची घटनाओं पर बनने वाली फिल्म्स हैं, उनमें जो आप सहयोग कर रहे थे, रेजर पे ने उसको रोक दिया है। इसलिए हम आपको यहाँ पर एक क्यूआर कोड और पिन कमेंट तथा डिस्क्रिप्शन में एक हमारा UPI ID दे रहे हैं, जिस पर जाकर के आप हमें अपनी सहायता राशि भेज सकते हैं। तो सबसे पहला जो केस है वो है शाहबाद डेयरी थाने का, जो कि दिल्ली क्षेत्र में पड़ता है। ये वीडियो मैं आपको यहाँ पर नहीं दिखा सकता, इसलिए मैं टेलीग्राम का लिंक नीचे डाल रहा हूँ, उसको ज्वाइन कीजिए और वहाँ पर जाकर के आप इस वीडियो को देखिए। छोटे बच्चे प्लीज़ इस वीडियो को बिल्कुल भी ना देखें और कमज़ोर दिल वाले लोग इस वीडियो को ना देखें। मैं आप लोगों से पहले ही ये प्रार्थना कर रहा हूँ। यह लड़की जो है, इस लड़की का नाम है साक्षी और जो इसको मार रहा है इस व्यक्ति का नाम है मोहम्मद साहिल। मोहम्मद साहिल के अब्बा जान का नाम है मोहम्मद सरफराज। मोहम्मद साहिल लोगों के घरों में एसी, रेफ्रिजरेटर और वॉशिंग मशीन की रिपेयरिंग किया करता था। इसके इंस्टाग्राम अकाउंट पर जब हमने जाकर के देखा तो वहां पर ये अपने आप को एक गैंगस्टर दिखाते हुए वीडियोस बनाया करता था, रील्स बनाता था, उनको शेयर किया करता था। और इस हत्या को करने के बाद जब ये व्यक्ति बुलंदशहर भाग गया और वहां पर यूपी और दिल्ली पुलिस ने इसको एक ऑपरेशन के माध्यम से पकड़ा, तो उसके बाद में एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है दोस्तों। खुलासा ये है कि इसके राइट हैंड में इतना बड़ा कलावा बंधा हुआ है, अर्थात यह कहीं ना कहीं उसी प्रकार की साजिश है जिस प्रकार से मुंबई टेरर अटैक में आतंकवादी बनकर आए लोगों के द्वारा षड्यंत्र रचा गया था। अब यहां से एक और खुलासा सामने आता है और वो ये कि साक्षी का इसके साथ में एक दिन पहले भयंकर इसके साथ लड़ाई हुई थी। वो लड़ाई किस मामले में हुई थी, किस बात पर हुई थी, ये लड़की इसको क्यों छोड़ना चाहती थी, इस पर पहुंचने से पहले हमें एक और बात का ध्यान देना पड़ेगा। आपने देखा होगा किस प्रकार से तमिलनाडु हो चाहे पश्चिम बंगाल हो, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद भी द केरला स्टोरी को वहां पर रिलीज नहीं किया गया जानबूझ करके। इन्हीं दोनों स्थानों से अक्सर कर आपने कुछ खबरें आती सुनी होंगी और उन खबरों को दिखाने वाले लोगों को अक्सर आपने जेल में जाते हुए भी देखा होगा। अर्थात जन जागरूकता के अभियान को पहली चीज सुप्रीम कोर्ट से बढ़कर के हमने अपने फैसले लेने हैं और उनको अपने यहाँ पर दिखने नहीं देना है, जैसे कि द केरला स्टोरी। और अगर हमारे खिलाफ कोई बोलता है, सत्य का उद्घाटन करता है, तो उनके ऊपर हम एनएसए लगा देंगे, जेल में डलवा देंगे। क्यों? क्योंकि जागरूकता आ रही थी। इसी प्रकार की जागरूकता कुछ दिन पहले भी आपने देखी होगी, हल्द्वानी में एक लड़की ने अपने बॉयफ्रेंड की जब जांच की तो पाया कि वो तो एक मुसलमान है। इसी प्रकार की एक और खबर मैंने पिछले वीडियो में आपको बताई थी कि द केरला स्टोरी देखने के बाद में काफ़ी लड़कियों में इस बात की जागरूकता आई है। साक्षी वाले मामले में भी जिस प्रकार से लव जिहाद का यहाँ पर एंगल, हाथ में कलावा, जबकि नाम है मोहम्मद साहिल, बाप का नाम है मोहम्मद सरफराज, ये लव जिहाद का जो एंगल है जो घूम करके इधर साइड आ रहा है, लड़की को कहीं ना कहीं इस बात का आभास हो गया कि लड़का जो है वो मुसलमान है। साहिल नाम जो है वो हिंदुओं ने टीवी से, इडियट बॉक्स से, सिनेमा से प्रभावित होकर के रख तो लिया अपने बच्चों का, लेकिन यहाँ पर हिंदू लड़कियों को बड़ा कंफ्यूजन पैदा हो जाता है और यही कंफ्यूजन हो सकता है साक्षी को हुआ हो। लेकिन लव जिहाद में असफल ये एक जिहादी व्यक्ति इस बात को बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसने लड़की का पीछा किया और उसके घर के सामने ही जाकर के उसकी 40 बार बताया जा रहा है कि चाकू से गोद कर पहले निर्ममता के साथ में हत्या की, फिर पत्थर उठाकर उसके ऊपर बार बार वो पटका। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूं कि वीडियो आपने बालक बालिकाओं को, छोटे बालक बालिकाओं को नहीं दिखाना है और कमजोर दिल वाले बिल्कुल भी ना देखें। सबसे बड़ी चीज़ कि वहाँ से गुजरने वाले जो लोग हैं वो आराम से निकल रहे हैं, आराम से आ और जा रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर किसी ने कोई ठेली लगा रखी है और वो कोई टॉफ़ी बेच रहा हो या वो वहाँ पर कोई प्रदर्शनी लगा करके बैठा और आसपास से लोग निकल गए हों। यहीं बराबर में आप देखेंगे कार के पीछे बहुत सारी ईंट पड़ी हुई हैं, दस लोग यहाँ से गुजर चुके हैं। कोई एक एक ईंट भी अगर उस व्यक्ति को मारता, साहिल को मारता, तो वो व्यक्ति उसी में मर जाता, नहीं तो वहीं के वहीं बरामद हो सकता था, पकड़ा जा सकता था। लेकिन किसी भी व्यक्ति ने, एक भी व्यक्ति ने उसका प्रतिकार नहीं किया। क्या गारंटी है कि कल मोहम्मद साहिल या मोहम्मद सरफराज या कोई मोहम्मद नावेद जाकर के इन्हीं कायरों के घरों में घुस करके इन्हीं की बहन बेटियों के साथ में दुष्कर्म करेगा, इन्हीं की आंखों के सामने, और ये घर छोड़ करके नहीं भागेंगे? मैं गारंटी देता हूं कि जब कल इनकी बहन बेटियों के साथ में सब चीज़ें होंगी, ये अपने घरों को छोड़ करके, ज्यों का त्यों छोड़ करके भाग जाएंगे, अपनी बहन बेटियों को उनके हवाले छोड़ करके भाग जाएंगे कि तुम्हें जो करना है करो, बस हमें बख्श दो।
ये अवस्थिति आज की तारीख में आ चुकी है। मुझे नहीं पता है कि वो लोग कौन थे, कौन से मजहब के हैं, लेकिन इतना ज़रूर है कि इनके अंदर अब मानवता नहीं बची है और एक भाव कि हमारे साथ थोड़ा ही ना हो रहा है। लेकिन मैं ये बात बता दूं कि जो दूसरे के साथ होने पर प्रतिकार नहीं कर सकता, क्या गारंटी है कि वो अपनों के साथ पर होने में भी प्रतिकार करेगा अथवा नहीं। इसी से मिलती जुलती एक और खबर है और इसमें भी माँ बाप की जो मतांधता है वो स्पष्ट झलकती है। सीमा गौतम और मोहम्मद नावेद। मोहम्मद नावेद अपने एक मित्र के साथ में इस महिला को खून से लथपथ ये होती है और हॉस्पिटल में लेकर के जा रहा है। वहाँ पर डॉक्टर्स पूछते हैं इसका नाम क्या है, वो उसका नाम ही एक इस्लामिक नाम बताता है और वो कहता है कि मेरी पत्नी है। उनको भर्ती कर दिया जाता है, लेकिन कुछ ही देर के बाद में महिला अपना दम छोड़ देती है। उसके बाद में यह व्यक्ति वहाँ से निकलने का प्रयास कर रहा है। माँ बाप को बुलाया जाता है, माँ बाप आते हैं और वो नावेद के बारे में बताते हैं कि जो इसने हॉस्पिटल में नाम लिखवाया है वो भी गलत है, इस लड़की का जो नाम बताया है वो भी गलत है और जो रिलेशन बताया है ये भी गलत है। एक्चुअली ये कई वर्षों से एक दूसरे के साथ में लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। ध्यान दीजिएगा, माँ बाप आज इस बात को बता रहे हैं, ये लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे। इस लड़की को ये टॉर्चर करा करता था, ये प्रेग्नेंट थी, बच्चा पैदा करने वाली थी। ऐसे में ये इस महिला के ऊपर, लड़की के ऊपर यानी सीमा गौतम के ऊपर दबाव बना रहा था कंटिन्यू कि इस्लाम कबूल करे। उसने कई बार ये बात बताने का प्रयास किया, उसने कई बार इसकी शिकायत करने का प्रयास किया, लेकिन वो सफल नहीं हो पाई। और आखिरकार अपने मित्र के साथ में जो उनका कहर बरपा इस लड़की के ऊपर, उससे इस लड़की ने दम तोड़ दिया। ये लड़की मर गई है। नावेद को आखिरकार गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन क्या आपका अपने बालक बालिकाओं, अपने लड़के लड़कियों के ऊपर इतना भी विश्वास कायम नहीं है कि अगर आप उनको कोई बात समझा रहे हैं, अगर आप उनको कोई बात बता रहे हैं और वो समझे ना, यानी कि माँ बाप हैं, उनकी बेटी है, वो किसी और के साथ में जाकर के रह रही है, वो कह रही है कि मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है, हालांकि उसको पता लग चुका है। हालांकि इस पर काफ़ी लोग कमेंट में कहेंगे कि हमें इस लड़की के ऊपर कोई अफसोस नहीं है, लेकिन अफसोस उन लोगों की बुद्धि पर होता है जो समझा नहीं पाते और अपने धर्म से विमुख होकर के बैठे हुए हैं, जो अपने धर्म को नहीं जानते और दूसरों के पास में जाल में, जंजाल में फंस जाते हैं। जो कल तक हिंदू थे, आज जो मुसलमान बन चुके, वो अपने धर्म को गाली दे रहे हैं। ध्यान दीजिएगा इस बात को, वो दुश्मन बन रहे हैं अपने धर्म के ही। आज ये लड़की जो मारी गई है उसके पीछे कौन लोग खड़े हैं? वही लोग जिनकी सुन्नत में ये सब बातें लिखी हुई हैं कि किसी भी तरीके से केवल और केवल आपको उनको कन्वर्ट करके लाना है। साहिल क्या कर रहा था साक्षी के साथ में, क्या पता वही लव जिहाद वाला आतंकवादी नुस्खा यहाँ पर अपनाया जा रहा हो। जो जो चीज़ें आपको जागरूक करने का प्रयास करेंगी, कल वही चीज़ें आपकी बंद करवा दी जाएंगी। हो सकता है आज आपकी बहन बेटियां सत्य सनातन देख रही हूँ, कल कहा जाए कि Ankur Arya जहर फैलाता है, ये तो झूठ बोलता है, तो गलत अफवाह फैलाता है, ये भाईचारे के बीच में दरार पैदा कर रहा है।
लेकिन उनका हशर भी सीमा गौतम जैसी लड़कियों के साथ जो हुआ है कुछ कुछ उसी प्रकार का हो जाता है। जो कह करके घर से निकलती है हम तो लिव इन में रह लेंगे एक मुल्ला के साथ में, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हालांकि सीमा गौतम का भाई भी यही बात कह रहा है कि नावेद ने पहले अपने आप को हिंदू बताया, उसके साथ में लिव इन में रहा, ज़बरदस्ती करी, प्रेग्नेंट किया, अब उसको कन्वर्ट करने का प्रयास कर रहा था। लेकिन सच्चाइयाँ अभी खुलनी बाकी हैं। हिंदुओं के दिमाग पर पड़े हुए इस पर्दे पर आपका क्या मानना है, क्या कहना है? साक्षी की इस हुई हत्या और साहिल का क्या अंजाम होना चाहिए, हमें ये भी नीचे कमेंट करके अवश्य बताइएगा। और क्या ऐसे अपराधियों को उत्तर प्रदेश पुलिस को नहीं सौंप देना चाहिए? अपने विचार हमें अवश्य बताएं। अगर ये वीडियो आपको जानकारी से भरपूर लगती है और आपके आसपास के क्षेत्र में कोई भी बहन बेटी है तो उसके मोबाइल तक इस वीडियो को अवश्य पहुंचाइएगा। सत्य सनातन आपका अपना प्लेटफॉर्म है, इसको स्वयं भी सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों से भी करवाएं। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।